बनाएंगे।
सचिन जी, आप युवा नेता हैं, कुछ युवाओं से जुड़े मुद्दों की बात कर लेते हैं। bjp Paper Leak को एक बड़ा इशू बना रही है, आपको लग रहा है कि इसे हैंडल करने में आपकी सरकार से कोई चूक हुई है?
<coughs> देखिए, पेपर लीक हुए हैं, हर जगह हुए हैं, और मैं ऐसा मानता हूं कि किसी को अधिकार नहीं है कि नौजवानों के भविष्य से हम खिलवाड़ करें। बच्चे ग्रामीण क्षेत्र के शहरों में आते हैं, कोचिंग लेते हैं, पैसा खर्च करते हैं, ट्यूशन पढ़ते हैं, हॉस्टल में रहते हैं, साल दो साल मेहनत करते हैं और फिर पेपर आउट हो जाता है, फिर कैंसिल हो जाता है। उन पर क्या बीतती होगी? ऐसे हजारों लाखों बच्चे परिवार हैं, तो उनके प्रति अगर हम संवेदनशील नहीं होंगे और फिर वो नौजवान अगर हताश हो जाएगा इस देश का, तो फिर देश के लिए बड़ी चुनौती है अगर उसका वो फेथ सिस्टम में खत्म हो जाएगा। इसलिए इन इश्यूज को मैंने उठाया था और मुझे खुशी है कि फिर वही कह रहा हूं, संज्ञान लेकर पार्टी ने सरकार को निर्देशित किया और मुझे खुशी इस बात की कि सरकार ने एक नया कानून बनाया है जहां पेपर लीक से अगर कोई इन्वॉल्व होगा उसकी सजा का दायरा बढ़ा के उम्र कैद कर दिया है। पहला स्टेट पूरे देश में जहां उम्र कैद की सजा है पेपर लीक पे, तो अंकुश लगाने के लिए एक डेटरेंट साबित होगा। पेपर लीक बहुत जगह होते होंगे, लेकिन मैं मानता हूं किसी भी सरकार को, कोई भी व्यक्ति हो, पेपर लीक जैसे इश्यूज पे हमें बहुत संवेदनशील होकर काम करना चाहिए, क्योंकि इसमें देश और युवाओं का भविष्य जुड़ा हुआ है।
आज टेक्नोलॉजी है, पेपर लीक ही ना हो इसके लिए क्या तैयारी है, इसके बारे में सोचा जाना चाहिए।
देखिए, इसका पूरा जो इकोसिस्टम है, कहाँ से होता है, क्यों होता है, तब बल्कि मैं तो कह रहा हूं, आज भी कह रहा हूं आपके सामने, जांच होनी चाहिए और जांच हो भी रही है। अगर कोई व्यक्ति पकड़ा जाता है या तथ्यात्मक प्रमाण मिलते हैं किसी के इन्वॉल्वमेंट में, सख्त कार्रवाई करनी चाहिए, पूरी ताकत के साथ एक उदाहरण बनाना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप चुनाव की घोषणा हो जाए फिर आप <clears throat> केंद्र सरकार की एजेंसीज को भेज दो लोगों के घर पे छापा डालने के लिए, डालने धमकाने के लिए कि भाई हम कार्रवाई कर रहे हैं। ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड लगता है, पब्लिक का परसेप्शन है, ये मैं खुद नहीं कह रहा हूं। इसलिए इन इश्यूज पे तो हमें इसको ना तो करना चाहिए पॉलिटिसाइज, लेकिन इसका समाधान ढूंढने के लिए कार्रवाई करनी चाहिए और प्रशासन, सरकार किसी की भी हो, अगर कोई इन्वॉल्व है उस पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इसमें कोई मुझे संकोच नहीं कहने में।
युवाओं से जुड़ा हुआ एक और मुद्दा है बेरोजगारी का। बेरोजगारी के आंकड़े जाहिर तौर पर उत्साहित करने वाले नहीं है, लेकिन आप ही की सरकार में एक मंत्री कहते हैं कि क्योंकि हम बेरोजगारी भत्ता देते हैं इसीलिए ये आंकड़े ज्यादा है।
मैंने ऐसा स्टेटमेंट देखा नहीं, लेकिन ये बात सच है क्योंकि आपने इशू टच किया। जब से देश आजाद हुआ है तब से लेके आज तक हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है। हिंदुस्तान में, एक मिनट के लिए आप राजस्थान के बाहर जाइए तो जो लोग साढ़े नौ साल से दिल्ली में शासन कर रहे हैं, कुछ प्रतिशत जिम्मेदारी तो उनकी भी होती होगी जो कहते थे कि हर साल हम दो करोड़ रोजगार देंगे, किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे। तो देश में जो अर्थव्यवस्था बनी हुई है, जो अमीर गरीब की खाई बढ़ी है, जो नोटबंदी हो गई, जीएसटी हो गई, और जो आर्थिक स्थिति आज है महंगाई की और।